Hello everyone, welcome back eye care taker में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं कि आँखों में आई ड्रॉप डालने का प्रॉपर जो तरीका होता है वो क्या होता है। बहुत सारे लोग आई ड्रॉप डालते हैं पर वो अच्छे से प्रॉपरली आई ड्रॉप नहीं डालते, जिससे उनकी आई ड्रॉप यूटिलाइज नहीं हो पाती और आई ड्रॉप की एक बूंद को जितना असर करना चाहिए उतना वो असर नहीं करती। तो आज हम प्रॉपर तरीका जानते हैं कि कैसे हमको आई ड्रॉप डालनी चाहिए। आई ड्रॉप डालने के लिए मैं आपको चार्ट से भी समझाता हूँ। अगर आप ये चार्ट देखते हैं तो इस चार्ट में हमको पहला तरीका होता है अपनी आई ड्रॉप की डिप को खोलना, उसके बाद हमको ऊपर छत को देखते रहना है और अपनी नीचे वाली आईलिड को खींचना है। खींचने के बाद हमको छत को देखते रहना है। अगर हम बिना खींचे डालेंगे तो यहाँ पे एक एरिया नहीं बन पाएगा जिसमें आई ड्रॉप ईजिली आ जाए और हमारी आई ड्रॉप ऊपर से ऊपर आई बॉल पे आके नीचे गिर जाएगी। तो हमको नीचे वाली लिड को अपना खींचना है, अपना एरिया बनाना है, उसके बाद अपनी आई ड्रॉप को डालना है, उसके बाद अपनी पलक को छोड़ देना है, उसके बाद आपको दो से तीन मिनट के लिए अपनी आँख को बंद करके यहाँ पे हमारी जो डक्ट होती है उसकी ओपनिंग पे ऐसे आँख को दबा के रखना है। दो तीन मिनट आपको आँख को दबा के रखना है, जिससे आई ड्रॉप आपके टीयर्स में, आपके आंसुओं में अच्छे से मिल जाए और आपकी आँख में प्रॉपर असर करे। जो लोग आई ड्रॉप को डालने के बाद तुरंत अपनी आंखें खोल लेते हैं, उनसे क्या होता है, उनकी जो यहाँ पर डक्ट होती है उसकी ओपनिंग वो ओपन ही रहती है। उसके बाद आई ड्रॉप कुछ देर, कुछ सेकंड बाद ही वो हमारी डक्ट में होते हुए नेजली हमारे चली जाती है, अंदर बॉडी में चली जाती है। कुछ स्टेरॉइड्स ड्रॉप्स होती हैं, N S A I D drop, steroids मतलब जो हमारे लिए शरीर के लिए हार्मफुल होती हैं, जो हमारी बॉडी में नहीं जानी चाहिए। जैसे किडनी पेशेंट होते हैं, प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं, जिनकी बॉडी में वो स्टेरॉइड्स नहीं जाने चाहिए, उनके वो जब आँख में आई ड्रॉप डालते हैं तो अगर वो आँख को बंद नहीं करेंगे, अपनी डक्ट को बंद नहीं करेंगे, तो वो आई ड्रॉप उनकी बॉडी में जाएगी और अपने हार्मफुल इफ़ेक्ट कॉज करेगी। तो हमको आई ड्रॉप डालने के बाद दबाना ज़रूर है, जिससे वो आई ड्रॉप हमारी बॉडी के अंदर ना जाए। और एक चीज़ मैं आपको दूसरी बताऊंगा कि आई ड्रॉप हमें डालने के बाद जब हम अपनी नेज़ल को इसको ब्लॉक करते हैं तो हमारी आई ड्रॉप का असर इतना अच्छा होता है। अगर हम एक बूंद ड्रॉप डालते हैं उसके बाद ओपन कर देते हैं तो उसका बिल्कुल असर नहीं होता, जैसा मैंने बताया। पर अगर हम उसको दबाए रखते हैं तीन मिनट तक तो उसका असर हंड्रेड परसेंट आपकी आंख में आएगा, वरना उसका शायद फाइव टू टेन परसेंट असर ही हो अगर आप आंख में आई ड्रॉप डाल के तुरंत छोड़ देंगे तो। बाकी आपको शायद मेरी टिप अच्छी लगी होगी। आप मैंने जैसे बताया ऐसे ही आई ड्रॉप ज़रूर डालें अगर आपको अपनी आई ड्रॉप का अमाउंट जो है वो यूटिलाइज़ करना है तो। Thank you for watching my video, please like and subscribe.